Hello all of you, welcome to my channel. मैं आज आप लोगों के लिए लेकर आ चुकी हूँ एक कलेक्टिव रीडिंग जिसका टॉपिक रहने वाला है कि उन्हें आपकी सबसे ज़्यादा कब याद आती है। ओके okay? उन्हें आपकी सबसे ज़्यादा याद कब आती है? ओके व्यूअर्स, ये रीडिंग जनरल रहेगी, आप सभी के साथ रेजोनेट नहीं होगी, लेकिन जिनके साथ होती है बताएं ज़रूर। ओके, सभी साइंस के लिए है, चाहे आपका कोई भी ज़ोडिएक साइन हो या आपकी कोई भी सिचुएशन हो या आप किसी भी एज ग्रुप के हैं। ओके, आपकी कोई भी एज हो सकती है या आपकी कोई भी सिचुएशन हो सकती है, चाहे आप सिंगल हैं, कमिटेड हैं, मैरिड हैं, डिवोर्स्ड हैं, नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में हैं या क्रश की सिचुएशन में हैं, स्टिल ये रीडिंग आपसे रेजोनेट कर सकती है। ओके व्यूअर्स, ये रीडिंग timeless रहेगी, यानी आप जब भी इस वीडियो तक पहुंचेंगे या ये वीडियो जब भी आप तक पहुंचेगा, ये रीडिंग आपसे तभी रेजोनेट करेगी। ओके, फिर चाहे आप इस वीडियो तक एक साल, दो साल, पाँच साल, दस साल, कुछ महीने या कुछ हफ्ते बाद भी पहुंचे हैं, आप जब भी इस वीडियो को देख रहे हैं ये आपसे तभी रेजोनेट करेगा। ओके व्यूअर्स, तो अगर आप मेरी चैनल पर पहली बार आए हैं और subscribe नहीं किया है अब तक मेरे चैनल को, तो आप किस बात का इंतज़ार कर रहे हैं? <laughs> subscribe करें मेरे चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई रीडिंग लेकर आऊँ सबसे पहले आप उसे देख पाएँ। ओके व्यूअर्स, और रीडिंग्स के दौरान मैं intuitive message, channel message and channel songs provide करती हूँ जो मैं नहीं चाहती कि आप मिस कर पाएँ, इसीलिए subscribe ज़रूर करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। ओके, और बन जाएं Dream tarot family का हिस्सा। मैं आप सभी का धन्यवाद करना चाहूँगी इतने प्यारे और इतने सुंदर कमेंट्स के लिए, इतना प्यार देने के लिए। और मैंने जो पिक्चर है चैनल का, जो प्रोफाइल पिक्चर कहते हैं हम, वो मैंने चेंज किया है, एक लोगो बनाया था तो आ, मैंने पोस्ट किया और काफ़ी लोगों ने अच्छे कमेंट्स किए हैं। So thank you so much guys. <laughs> तो चलिए चलिए रीडिंग स्टार्ट करते हैं कि उन्हें आपकी याद सबसे ज़्यादा कब आती है। उन्हें आपकी सबसे ज़्यादा याद कब आती है? Four of Wands. <laughs> Beautiful viewers, beautiful. Four of Wands. ओहो, टेन ऑफ पेंटिकल्स। अपने ही आप ये कार्ड्स पॉप आउट हो रहे हैं व्यूअर्स आपके लिए। चक्कर क्या है, इतने ही positive cards, Four of Wands and Ten of Pentacles.
बहुत ही पॉजिटिव कार्ड्स के साथ आपकी रीडिंग स्टार्ट हुई है। I am very happy for you. मुझे बहुत खुशी है आपके लिए। मेरी एनर्जी पे रीडिंग स्टार्ट करने से पहले काफ़ी लो थी, but now I am feeling very excited and energetic. Okay, queen of pentacles, beautiful beautiful. चलिए क्लैरिफाई करते हैं इन तीनों कार्ड्स को। Divine please guide us. काफ़ी शफल कर लिया है हमने। किंग ऑफ स्वोर्ड्स। व्यूअर्स, सारे ही इतने अच्छे कार्ड्स आने वाले हैं ये मुझे नहीं पता था। <laughs> यहाँ सारे ही कार्ड्स बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव, बहुत ही अच्छे कार्ड्स आए हैं आपके लिए। आप भी खुश हो जाइए, मैं कह रही हूँ ना, कुछ तो सोच कर ही कह रही हूँ। <laughs> आप भी खुश हो जाइए। ओके, एक मिनट, कुछ कार्ड स्लिप हो रहे हैं मेरे हाथ से। Let me shuffle again. Clarify करते हैं। ओ my गॉड, जो लोग काफ़ी टाइम से रीडिंग्स वगैरह देख रहे हैं उन्हें पता होगा कि सन का जो कार्ड है वो कितना पॉजिटिव होता है। पूरी टैरो डेक में सबसे ज़्यादा जो हैप्पीनेस का कार्ड है, सबसे ज़्यादा जो प्रॉस्पेरिटी का कार्ड है, सन कार्ड, सन कार्ड ही है। दो दो कार्ड्स अनफोल्ड हो रहे हैं। लगता है यहाँ पर <laughs> व्यूअर्स, आपके जो पर्सन है व्यूअर्स, ये आपके बारे में पहली बात बता दूं मैं आपको, बहुत ही अच्छा सोचते हैं। They they have no negativity for you in their mind. उनके दिमाग में आपको लेकर कोई नेगेटिविटी नहीं है। वो जब भी आपके बारे में सोचते हैं बहुत अच्छा सोचते हैं, जब भी आपके बारे में सोचते हैं रिस्पेक्ट के साथ सोचते हैं। ब्यूटीफुल व्यूअर्स। जजमेंट, कोई भी कार्ड ऐसा नहीं है जिसको देखकर मुझे नेगेटिविटी नजर आए। एनर्जी ऑफ डेक भी टू ऑफ का टू ऑफ वैंड्स है। ओके, वेरी ब्यूटीफुल। पहले बताना चाहूँगी मैं आप लोगों को कि आपका या आपके पर्सन का बर्थ मंथ क्या हो सकता है। अक्टूबर लग रहा है मुझे, फरवरी, अप्रैल, सितंबर, अक्टूबर, मार्च, अगस्त, मई, ये कुछ मंथ है जिसमें आपका या आपके पर्सन का जन्मदिन हो सकता है। अब मैं कुछ डेट ऑफ बर्थ बताने की कोशिश करती हूँ। दो तारीख, चार तारीख, दस तारीख, बीस तारीख, नौ तारीख, उन्नीस तारीख, उनतीस तारीख, सात तारीख, चौदह तारीख, चौबीस तारीख, बाईस तारीख, इक्कीस तारीख, अठारह तारीख, छब्बीस तारीख, छः तारीख, सोलह तारीख, एक तारीख, ग्यारह तारीख। ये कुछ डेट्स हैं जिसमें आपका या आपके पर्सन का जन्मदिन हो सकता है। लेकिन अगर ये डेट और ये मंथ आप लोगों के सिचुएशन से मैच नहीं करते हैं, आप दोनों के साथ मैच नहीं करते हैं, तो भी ये रीडिंग आपसे मैच कर सकती है। तो व्यूअर्स, उन्हें सबसे ज़्यादा आपकी, सबसे ज़्यादा आपकी याद कब आती है? पहली बात तो व्यूअर्स, जब भी उनसे कोई शादी की बात करता है, जब भी कोई उनसे पूछता है कि शादी किससे कर, करोगे या शादी के बारे में क्या ख्याल है या शादी कैसे व्यक्ति से करनी चाहिए, जब भी शादी को लेकर कोई टॉपिक उठता है, जब भी शादी को लेकर कोई बात होती है, उनके दिमाग में एक बल्ब की तरह आपका नाम आ जाता है। जैसे कोई बल्ब जलता है ना, पप करके <laughs> वैसे बल्ब ऐसा कोई आवाज़ नहीं करता। I don't know why am I doing that, but still you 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 can understand ना कि मैं कितनी खुश हूँ। इसीलिए मैं you know I am just looking for the words जो आपको बेटर एक्सप्रेस कर पाएँ कि वो कैसा फील करते हैं, उन्हें सबसे ज़्यादा आपकी याद कब आती है। तो व्यूअर्स, यहाँ पर जब भी उनसे शादी की बात हो या वो शादी के बारे में सोचते हैं या शादी को लेकर कोई प्रश्न आता है या कोई ऐसे पर्सन के बारे में बात की जाती है उनसे कि तुम्हें कैसा व्यक्ति चाहिए शादी के लिए, तुम कैसे इंसान से शादी करना चाहोगे, तो उनके दिमाग में without any you know doubt आपका नाम आ जाता है। वो खुद नहीं जानते कि ऐसा कैसे है, लेकिन उन्हें आपकी सबसे ज़्यादा याद आती है तब कि शादी हो तो आप जैसे इंसान से हो, because they see you as a marriage material. उन्हें लगता है कि आप शादी करने योग्य इंसान हैं, आप ऐसे व्यक्ति नहीं हैं जो आज यहाँ तो कल वहाँ, या छोटी सी बात होने पर सालों के रिश्ते तोड़ देना या you know stability ना होना, वो चीज़ नहीं है। आप स्टेबल हैं, आप पार्टनर टू पार्टनर इतनी इजीली स्विच नहीं करते हैं। You are a very committed person, तो इसीलिए दे लाइक you और वो मैरिज मटेरियल समझते हैं आपको। ओके व्यूअर्स, उन्हें सबसे ज़्यादा याद आपकी व्यूअर्स तब भी आती है क्योंकि मुझे लग रहा है कि कहीं ना कहीं आपको अपना लकी चार्म देख रहे हैं। जब से आप इनसे मिले हैं या आपकी एंट्री हुई है इनकी लाइफ में, इनकी फाइनेंशियल सिचुएशन बेटर हुई है, इन, इन्होंने ग्रो किया है, या ये इनकी लाइफ में गुड न्यूज़ आने लगती हैं अबाउट करियर और फाइनेंसेस जब आप इनके साथ होते हैं तो ये ग्रो करते हैं तो ये कहीं ना कहीं सोचते हैं कि आप इनके लकी चार्म हो। डिवाइन ने आपको इनका लकी चार्म बना के भेजा है। So they think like that. तो जब भी आप इनके पास नहीं होते या इन्हें कोई नुकसान होता है, कोई तकलीफ़ होती है, तो ये सोचते हैं कि यार मेरा लकी चार्म ही मेरे साथ नहीं है। तो दे रियलाइज इट. जो भी उनके फ्रेंड्स हैं या जो भी नए लोग उनकी लाइफ में हैं या जो पुराने लोग भी हैं उनकी लाइफ में, और जब वो लोग आपके पर्सन से झूठ बोलते हैं या बातें छुपाते हैं या फेक करते हैं, तब आपके पर्सन को आपकी बहुत याद आती है। कहीं ना कहीं तब उन्हें ये चीज़ रियलाइज़ होती है कि वो जो एक व्यक्ति था वो मुझसे झूठ बोलता भी नहीं था और ना झूठ सुनता था, उसको झूठ से नफ़रत थी, सख्त सख्त नफ़रत थी। और यहाँ सब मुझसे झूठ बोलते रहते हैं, बात बात पे झूठ बोल रहे हैं सब मुझसे, लेकिन वो इंसान मुझसे झूठ नहीं बोलता था। तो कहीं ना कहीं वो आपकी इस क्वालिटी को अप्रिशिएट भी कर रहे हैं कि आप झूठ नहीं बोलते थे, एकदम क्लियर कट स्ट्रेट फॉरवर्ड रहते थे। तो जब भी उनके साथ कोई झूठ बोलता है या ऐसा करता है तो उनको आपकी बहुत याद आती है कि आपने कभी उनके साथ ऐसा नहीं किया है। You never treated them like that. कहीं ना कहीं व्यूअर्स वो आपको अपनी खुशियों से रिलेट करते हैं कि आप इनके जीवन में हो तो खुशियाँ बहुत हैं, बहुत खुशियाँ हैं, इनकी लाइफ फुल ऑफ हैप्पीनेस है, फुल ऑफ प्रॉस्पेरिटी है। क्योंकि मुझे प्रॉस्पेरिटी और हैप्पीनेस इनको ऐसा लगता है कि आपके आने की वजह से आई है, आपके आने के बाद आई है, या आपके आने से ही आ सकती है। ये आपकी बहुत रिस्पेक्ट भी करते हैं व्यूअर्स। ऐसा नहीं है कि आपके पीठ पीछे कभी आपकी बुराई करते होंगे, नहीं, ऐसा नहीं है। They respect you. जब भी कोई आपकी तारीफ़ भी करता है, इनके आगे आपका नाम आता है, तो ये आपकी तारीफ़ ही करते हैं। समवेयर मुझे लग रहा है व्यूअर्स कि इस वक्त ये डिवाइन से आपको मांग भी रहे हैं। They are praying. ऐसा नहीं है कि रेगुलर कुछ प्रे कर रहे हैं, बट जब भी वो कहते हैं ना भगवान का नाम लेते हैं, ईश्वर का नाम लेते हैं, तो बोलते हैं कि बस मुझे ये मेरा काम करा दो, बस मुझे मेरी ये चीज़ पूरी कर दो, मेरी ये इच्छा पूरी कर दो बस। तो जब भी वो ऐसा बोलते हैं तो वो आपको मांगते हैं, वो आपको मांगते हैं कि आप उनकी लाइफ में आ जाओ, आप उन्हें दोबारा मिल जाओ, क्योंकि कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लग रहा है उनके दिल में एक दर्द है कि उन्होंने एक प्रीशियस चीज़ को गुमा दिया है। कोई एक ऐसी अमूल्य चीज़ थी, एक ऐसी प्रीशियस चीज़ थी उनकी लाइफ में जो उन्होंने गुमा दी, और वो आप हैं व्यूअर्स।
तो ये हर चीज़ को इसीलिए आपसे रिलेट करते हैं कि इनकी लाइफ में सैडनेस छा गई है, उदासी छा गई है जब से आप चले गए हो। तो वो ये सोचते हैं आप एक हैप्पीनेस की चाबी हो, जो इन, जो चाबी जब तक नहीं मिलेगी ये इनके लाइफ में दोबारा से वो खुशियाँ नहीं आएंगी, ऐसा ही सोचते हैं। Okay viewers, and they miss you a lot. इन्हें आपकी याद व्यूअर्स मैं तो कहूँगी हर पल आती है, बिकॉज जिस तरह से ये आपको लेकर प्यार में डूबे हुए हैं, इट्स ऑन नेक्स्ट लेवल। बहुत ही इंटेंस कनेक्शन है व्यूअर्स आप लोगों का, और मैं ये भी कह सकती हूँ कि ये डिवाइनली गाइडेड कनेक्शन है। यहाँ पर इनकी तरफ से मुझे अनकन्फेस्ड फीलिंग्स भी लग रही हैं। इस व्यक्ति ने अपनी फीलिंग्स को छुपा के रखा है काफ़ी समय तक। हो सकता है आप लोगों में एज डिफरेंस हो, आप लोगों की कास्ट अलग हो, रिलीजन अलग हो, या फाइनेंशियल गैप हो आप में, एक फाइनेंशियली स्टेबल ज़्यादा है, एक कम है। ओके, ये धर्म अलग हो सकता है आपका, या ऐसा भी हो सकता है फिजिकल डिस्टेंस है, ये किसी दूसरी सिटी में, दूसरी कंट्री या दूसरे स्टेट में रहते हों, दूसरे विलेज, या अगर एक सिटी में भी रहते हैं तो काफ़ी गैप आ गया है, शायद नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन हो सकती है काफ़ी लोगों के लिए। हो सकता है इनके पास कोई पेट हो या आपके पास कोई पेट हो viewers. I can see they have brown eyes, या तो आपकी ब्राउन आइज हैं या उनकी ब्राउन आइज हैं। यस, चलिए इस रीडिंग को थोड़ा और क्लैरिफाई करते हैं। Let's see what's there. Viewers, जब आप ऐसे comment करते हैं कि ma'am you are like an angel और आप इतने अच्छे हो, इतने प्यारे हो, हमें गाइडेंस देते हो, व्यूअर्स सच में बिल्कुल आप जैसी ही हूँ मैं, आप लोग जैसे हैं बिल्कुल सेम वैसी ही हूँ। मैं भी ओवर थिंक करती हूँ, मेरे दिमाग में भी यू नो अजम्पशंस आते हैं चीज़ों को लेके। I also जज people sometimes, but we all know that it's not good. Okay, तो somewhere we are on a same track, we are on a same journey. Okay, it's just that कि हम अलग-अलग लेवल पर हैं अभी। वी ऑल आर सेम. आप लोग भी एंजल्स हैं, मेरे लिए आप लोग एंजल्स हैं। तो जैसे आप मुझे कहते हैं ना मैम की हेल्प कीजिए, व्यूअर्स मैं आपको बताऊं ना, आप कितने भी टैरो रीडर्स या हीलर्स किसी के भी पास जाइए, किसी भी स्पिरिचुअल वर्कर के पास चले जाइए, of course they will guide you. मैं ये नहीं कह रही कि उनका रोल नहीं होता, of course they guide you in the right direction, but it's your duty to to walk on that direction, okay, to walk in that direction और to walk on that path, यानी कि उस रास्ते पर चलना या उस डायरेक्शन में जाना, ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। और मैं आपसे कह सकती हूँ कि आपसे बेहतर आपको कोई ठीक नहीं कर सकता, या फिर आपसे बेहतर आपकी समस्या का समाधान कोई नहीं निकाल सकता। ओके, क्योंकि जिस लेवल पर आप उस सिचुएशन को एनालाइज करके उसका आंसर निकालेंगे, we won't be able to do that because we are not in the same shoes, which means हम लोग एक ही स्थिति में नहीं हैं। ओके, तो जब आप मुझसे कहते हैं मैम प्लीज़ हेल्प कीजिए, प्लीज़ हेल्प कीजिए, और मैं जानती हूँ कि मैं कुछ कर नहीं सकती अभी आप लोगों के लिए, what can I do, मैं अभी पर्सनल रीडिंग्स भी प्रोवाइड नहीं करती हूँ। ओके, तो I can not even talk to you, I can not even like, I can not have a interaction with you, तो it gets very difficult for me कि आप मुझे बोल भी रहे हैं और मैं उसका रिस्पॉन्स भी उस तरीके से नहीं दे पा रही हूँ जिस तरह से आप डिज़र्व करते हैं। तो मुझे बहुत ज़रूरत है कि आप लोग खुश रहें, please be happy and find solutions. Okay, थोड़े सोल्यूशंस को ढूंढने की कोशिश कीजिए, दुखी मत होइए, what ever the problem is, ठीक है। अप्रिशिएट दिस मोमेंट। पहला जो कार्ड आया है it's a very beautiful card, और ये कार्ड कहता है appreciate this moment. Each and every situation has an opportunity to grow and find love. तो व्यूअर्स, पहली बात तो मुझे यहाँ पर ये लग रही है अगेन कि यहाँ पर आपसे कहा जा रहा है कि आप जब तक उनसे दूर हैं या जब तक कोई गैप है आप लोगों में, आपको हर एक सिचुएशन को एक अपॉर्चुनिटी की तरह ट्रीट करना है। एक अपॉर्चुनिटी जिसमें आप ग्रो कर सकते हैं और आपका प्यार भी ग्रो कर सकता है और आप प्यार को पा भी सकते हैं। ओके, मुझे 11 नंबर यहाँ दिख रहा है, तो हो सकता है व्यूअर्स आपको 11 11 बहुत दिखता हो। व्यूअर्स, मुझे किसी ने एक टॉपिक सजेस्ट किया था कि मैम हमारे ड्रीम्स का क्या मीनिंग है, हमारे ड्रीम्स हमसे क्या कहना चाह रहे हैं, ये इस पर एक रीडिंग कर दीजिए। तो आप लोग बताइएगा क्या मैं इस टॉपिक पर रीडिंग करूं, क्योंकि if you are also having some dreams like that तो हम देखते हैं। ओके, इस पर रीडिंग भी कर देंगे। तो व्यूअर्स, आप इस मोमेंट को, इस टाइम को अपनी ग्रोथ के लिए ज़रूर यूज़ करें। Okay, don't waste this time. चलिए और कार्ड्स लेते हैं। इस मोमेंट को आप अप्रिशिएट कीजिए कि आपको ये वक्त मिला है कि आप यहाँ ग्रो कर सकें। अगला जो कार्ड है वो कहता है I love you. I hope you can see this card. See the message, I love you here. The, these are very important words. Of course, these are very important words. I hope you can see this angel. यही हैं आप लोग. This angel is look like you viewers. <laughs> यहाँ पर मैसेज है साफ साफ I love you. तो व्यूअर्स, मैंने कहा ना कि वो आपके प्यार में इतना डूबे हुए हैं, that they love you, that they love you a lot. यहाँ पर वो साफ साफ एक मैसेज चैनल कर रहे हैं आपसे that I love you, and these words are very important, you should consider them. <laughs> ये भी बोल रहे हैं आपको। तो व्यूअर्स, ये मुझे काफ़ी ज़्यादा प्योर कनेक्शन लग रहा है, ब्यूटीफुल। हो सकता है आप में से काफ़ी लोगों की हेल्थ थोड़ी फ्लक्चुएट कर रही है। न्यू लव, ये कार्ड है न्यू लव का और इसका मैसेज है embrace this new opportunity of love that is here, this may pertain to work opportunities और स्पिरिचुअल ग्रोथ। ये वही मैसेज एक तरीके से रिपीट हुआ है जो हमने पहले देखा था। ये मैसेज कह रहा था each and every situation has an opportunity to grow and find love, यानी कि हर परिस्थिति में इतनी अपॉर्चुनिटी होती है कि वो ग्रो कर सके और प्यार को पा सके या प्यार को ढूंढ सके। और ये कहता है, ये जो अगला मैसेज है न्यू लव का, ये कहता है embrace new opportunity of love that is here, यानी कि यहाँ पर प्यार करने की एक न्यू अपॉर्चुनिटी है। ज़रूरी नहीं है कि यहाँ कोई न्यू कनेक्शन आएगा, न्यू पर्सन की एंट्री हो, होगी। Yes, for 5% of people यहाँ कोई न्यू पर्सन की एंट्री हो सकती है, but remaining 95% I am telling you viewers कि यहाँ पर एक न्यू अपॉर्चुनिटी है। It's, it's more like new opportunity, यानी कि एक और मौका, another chance to reignite this love and passion between you, okay, between both of you of course. तो यहाँ पर एक मौका है, एक चांस है दोबारा उस केमिस्ट्री को, उस पैशन को रीजनरेट करने का। आगे मैसेज है this may pertain to work opportunities और स्पिरिचुअल ग्रोथ। या तो ऐसा हो जाएगा इससे कि, कि आप जिस चीज़ के लिए फोकस कर रहे हो, जिस चीज़ को you know embrace कर रहे हो, जिस अपॉर्चुनिटी को यूटिलाइज कर रहे हो अपनी ग्रोथ में, तो या तो होगा कि ऑफकोर्स वो अपॉर्चुनिटी से आपको प्यार मिल जाएगा, एक जो अनदर चांस है प्यार का वो आप दोनों को मिलेगा। नहीं तो अगर ऐसा नहीं होता है for some percentage of people, तो यहाँ मैसेज ये है कि आपकी स्पिरिचुअल ग्रोथ तो होगी ही होगी, यानी कि आप स्पिरिचुअली बहुत ग्रो करने वाले हो, आपकी इंट्यूशन बहुत स्ट्रांग हो जाएगी व्यूअर्स, ओके, आप डिवाइन से बहुत कनेक्टेड रहेंगे, स्पिरिट्स से, एंजल्स से बहुत कनेक्टेड रहेंगे और बहुत ही सुप्रीमली प्रोटेक्टेड भी रहेंगे, ऐसा लग रहा है।
Okay okay, तो यहाँ जब हमारा प्रश्न था कि वो आपको सबसे ज़्यादा कब याद करते हैं, जब शादी की बात आती है, जब उनसे कोई झूठ बोलता है या उनका कोई नुकसान होता है, और अब तो सबसे ज़्यादा याद कर रहे हैं because ऐसा लग रहा है उनको जैसे उन्होंने अपनी कोई प्रीशियस चीज़ खो दी है। यहाँ बार बार मुझे एंजल्स एंड स्टार्स दिख रहे हैं व्यूवर्स, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि of course angels are trying to tell something. Okay, they are trying to tell something, of course they are trying to tell something. ऐसा लग रहा है ये अनकन्फेस्ड लव है। This is why this love needs another chance and another opportunity. ये एक ऐसा कनेक्शन है जिसमें उन्होंने अपने प्यार को ज़्यादा एक्सप्रेस नहीं किया है, तभी यहाँ पर डिवाइन एक मौका भी दे रहे हैं, एक अनदर चांस दे रहे हैं। बट मुझे ऐसा लग रहा है व्यूअर्स, यहाँ पर ज़्यादातर एंजल्स आपसे कह रहे हैं कि स्पिरिचुअली ग्रो करो to find the answers. You will get the answers you seek. जो जवाब आप ढूंढ रहे हो वो आपको मिलेगा, लेकिन आप स्पिरिचुअली ग्रो करने पर ध्यान दीजिए, रेदर देन चेजिंग समवन। आप स्पिरिचुअली ग्रो करने पर ध्यान दीजिए। This is very important. Okay, चलिए हम्म, इस डेक से लेते हैं। फ्री योरसेल्फ। तो व्यूअर्स, अगर आपने अपने दिमाग को किसी कंट्रोल में रखा हुआ है या इन्फ्लुएंस हो किसी चीज़ से, या पास्ट में अब तक अपने आप को you know past के बारे में सोचते रहते हो, you are still digging the past, तो यहाँ अपने आप को पहले फ्री कर लीजिए ऐसी सोच से, इस ओवर थिंकिंग से और इस पास्ट पेनफुल एनर्जी से। Just free yourself. Past life connection, बस इसकी कमी रह गई थी, मुझे लग तो रहा था ये, बट जब तक मुझे कंफर्मेशन नहीं मिला मैंने नहीं बोला। पास्ट लाइफ कनेक्शन, व्यूअर्स आप लोग सोलमेट्स या ट्विन फ्लेम हो सकते हो। मैसेज है यहाँ पे, you have known each other before, यानी कि आप पहले से एक दूसरे को जानते हैं। समझ गए आप? ये जो इतना प्यार है ना, ये डिवाइन, बार बार डिवाइन का इंटरफेरेंस भी आ रहा है। Interference, I am sorry for that word, not the interference, it's, it's, it's like blessings. Okay, it's a blessing and divine protection. बार बार यहाँ डिवाइन की बात हो रही है और स्पिरिचुअल ग्रोथ की बात हो रही है। यहाँ पर भी बोला गया कि इस सिचुएशन में आप ग्रो कर सकते हैं, ये अपॉर्चुनिटी है। और यहाँ पर भी कहा गया कि इस सिचुएशन में आपकी स्पिरिचुअल ग्रोथ हो सकती है।
और यहाँ पर भी आपसे आई लव यू कहा गया और कहा गया these words are very important and this is message given by an angel for you. तो यहाँ पर व्यूअर्स मुझे ऐसा लग रहा है कि आपका पास्ट लाइफ कनेक्शन है, सोलमेट कनेक्शन है, ट्विन फ्लेम कनेक्शन है, इसीलिए यहाँ पर स्पिरिट्स का और एंजल्स का इतना इन्वॉल्वमेंट है। That is why they are guiding you to work on yourself, to utilize this opportunity, यानी कि खुद पर आप वर्क कीजिए, इस अपॉर्चुनिटी को यूटिलाइज कीजिए अपनी ग्रोथ के लिए और साथ ही साथ अपनी स्पिरिचुअल ग्रोथ के लिए भी, because it's a soulmate और ट्विन फ्लेम कनेक्शन। तो इसके जवाब आपको आपके भीतर से ही मिल सकते हैं, और जब ये आपके प्यार में इतना खोए हुए भी हैं। <laughs> I just need one more card and I am done. Love yourself first आ गया ये card. See, love yourself first. तो व्यूअर्स यहाँ पर कहा जा रहा है पहले खुद को प्यार कीजिए। तो व्यूअर्स आप सेल्फ लव प्रैक्टिस करना स्टार्ट कीजिए, शायद यहीं से आपकी स्पिरिचुअल जर्नी भी शुरुआत, शुरुआत होगी या आगे बढ़ेगी, ग्रो करेगी। Because somewhere you are not accepting yourself the way you are. कहीं ना कहीं आप अपने आप को एक्सेप्ट नहीं कर रहे हो जैसे आप हो। समवेयर आप अपने आप को क्रिटिसाइज ज़्यादा करते हो, मैं ऐसा दिखता हूँ, मैं वैसा दिखता हूँ, मुझे कोई नहीं मिलेगा, सब छोड़ के ही जाएंगे, फलाना फलाना जो भी है। तो आपको ये नहीं करना है, आपको अपने आप को प्यार करना है, अपने आप को एक्सेप्ट करना है, अपने आप को वैल्यू देनी है। खुद को प्यार कीजिए और ग्रो कीजिए इस सिचुएशन में। ओके व्यूअर्स, तो ये थी रीडिंग कि उन्हें सबसे ज़्यादा आपकी याद कब आती है। और फिर हमने आपके लिए कुछ एंजल मैसेजेस लिए, आपके कनेक्शन को इस पर्सन के साथ क्लैरिफाई किया, कैसा कनेक्शन है, क्या है। ओके, आई होप आपको ये रीडिंग अच्छी लगी होगी। अगर लगी है तो मुझे बताइए। अगर इस रीडिंग ने व्यूअर्स आपको एक परसेंट भी हेल्प किया है, एक परसेंट भी गाइड किया है तो मुझे ज़रूर बताइए, मुझे जानकर बहुत खुशी होगी। ओके, अपने एक्सपीरियंसेस भी शेयर कर सकते हैं आप कमेंट बॉक्स में, और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और अपकमिंग रीडिंग्स के लिए सजेशंस ज़रूर दें। ओके व्यूअर्स, तो सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, बेल आइकन को प्रेस करें, क्योंकि मैं ऐसे ही डिफरेंट टॉपिक्स पर रीडिंग लेकर आती रहती हूँ। रीडिंग्स के दौरान intuitive message, channel message and channel songs provide करती हूँ, जो मैं नहीं चाहती कि आप मिस कर पाएँ। इसीलिए सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो लेकर आऊँ सबसे पहले आप उसे देख पाएँ। ओके, तो बन जाएं Dream tarot फैमिली का हिस्सा। चलिए मिलते हैं अगली रीडिंग में, तब तक के लिए बाय बाय।